नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant ने पक्ष विपक्ष के नेताओं संग खेली फूलों की होली। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार की शाम पक्ष और विपक्ष के नेताओं संग होली खेली। Ranchi के डोरंडा स्थित शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास पर आयोजित होली मिलन समारोह में सीएम ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने जहां होली का लुत्फ उठाया, वहीं शिक्षा मंत्री संग फूलों की होली भी खेली। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने सभी को होली की अग्रिम बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। बता दें, सोमवार की शाम Ranchi के डोरंडा स्थित राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास पर होली मिलन समारोह का आयोजन हुआ। इस मौके पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के कई नेता शामिल हुए। इस होली मिलन समारोह में सीएम Hemant सोरेन भी शामिल हुए। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने जहां शिक्षा मंत्री श्री महतो के साथ फूलों की होली खेली, अन्य नेताओं के साथ भी होली का लुत्फ उठाया। होली में Jharkhand का मौसम। देश में होली की खुमार छा चुकी है। ऐसे में लोग मौसम को लेकर सशंकित है। बता दें, Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार अगले चार से पाँच दिनों तक Jharkhand में मौसम शुष्क रहने के आसार हैं। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार हवा में नमी नहीं है, जिसकी वजह से बारिश के आसार नहीं नजर आ रहे। होली तक के मौसम की बात करें तो मौसम शुष्क बना रहेगा और अगले दो से चार दिनों में तीन से चार डिग्री तापमान बढ़ सकता है। Jharkhand के सभी लोगों का बनेगा हेल्थ कार्ड। राज्य के सभी नागरिकों का हेल्थ कार्ड बनेगा। इसके माध्यम से जहां मरीजों के स्वास्थ्य रिकॉर्ड का डिजिटल रूप से उपयोग किया जा सकेगा, वहीं विभिन्न प्रकार की जांच की रिपोर्ट तथा डॉक्टरों का पुर्जा भी डिजिटल मिल सकेगा। स्वास्थ्य में आईटी आधारित सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए आगामी वित्तीय वर्ष के बजट में 40 करोड़ रुपए के प्रावधान किए गए हैं। सोमवार को स्वास्थ्य विभाग, खाद्य आपूर्ति तथा वन एवं पर्यावरण विभाग के अनुदान मांगों पर विपक्ष द्वारा लाए गए कटौती प्रस्ताव पर चर्चा के बाद राज्य सरकार के जवाब में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि अब मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी चिकित्सा सहायता योजना के तहत जरूरत पड़ने पर 10 लाख रुपए तक राशि इलाज के लिए मिल सकेगी। छठी जेपीएससी नौकरी गंवाने वालों को सुप्रीम कोर्ट से राहत। छठी जेपीएससी के संशोधित मेरिट लिस्ट जारी करने के Jharkhand हाई कोर्ट के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। फिलहाल उन अभ्यर्थियों को अंतिम राहत मिल गई है जिन्हें संशोधित परिणाम जारी होने की वजह से नौकरी जाने का खतरा था। हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ दाखिल एसएलपी पर सुनवाई करते हुए जस्टिस अजय और जस्टिस अभय की खंडपीठ ने कहा कि मामले में Jharkhand सरकार और जेपीएससी का पक्ष सुनना बहुत महत्वपूर्ण है। अदालत उन्हें पक्ष रखने के लिए नोटिस जारी करती है।
Jharkhand पंचायत चुनाव जल्द, सीएम Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पंचायत चुनाव को लेकर राज्य सरकार की प्रतिबद्धता को सदन में साझा किया। सोमवार को मुख्यमंत्री प्रश्नकाल में उन्होंने स्पष्ट किया है कि ट्रिपल टेस्ट के बगैर ही पंचायत चुनाव होंगे। यह भी साफ किया कि ट्रिपल टेस्ट की बाध्यता सुप्रीम कोर्ट के आदेश में नहीं है। अगर होती तो उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र में चुनाव न होते। मुख्यमंत्री प्रश्नकाल में आजसू विधायक लंबोदर महतो के सवाल पर उन्होंने परिस्थितियों को भी साझा किया। कहा, पंचायत चुनाव न होने से राज्य की आर्थिक सहायता रुक रही है। केंद्र ने 700 से 800 करोड़ की आर्थिक सहायता रोक दी है। फिल्म the Kashmir files को Jharkhand में टैक्स फ्री करे सरकार। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से the Kashmir files film को टैक्स फ्री करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि नब्बे के दशक में कश्मीर में हिंदुओं के साथ बर्बरतापूर्ण घटनाएं हुई। पाकिस्तानी आतंकियों ने कुछ दलों की तुष्टिकरण की राजनीति के बल पर कश्मीर में हिंदुओं का नरसंहार किया। हमारी माताओं बहनों के साथ जानवरों से भी बदतर व्यवहार किया गया, लेकिन दुर्भाग्यवश वोट बैंक की राजनीति ने सालों तक यह सच्चाई देश से छिपाई। उस समय की घटना को दर्शाते हुए अब the Kashmir file नाम से फिल्म बनी है। देश हित में कई राज्यों ने इसे टैक्स फ्री किया है। कर्मचारियों की प्रोन्नति पर लगी रोक हटाने की तैयारी। राज्य सरकार कर्मचारियों के लिए प्रोन्नति पर लगी रोक हटाने को लेकर पूरी तरह से तैयारी करने में जुट गई है। माना जा रहा है कि होली के बाद ही सदन में इससे संबंधित विधेयक लाया जाएगा। सरकार ने तय किया है कि परिणामी वरीयता के आधार पर कर्मियों को प्रोन्नति दी जाएगी। इससे संबंधित फाइल विभिन्न माध्यमों से होते हुए मुख्यमंत्री तक पहुंच चुकी है। मुख्यमंत्री ने कुछ संदेहों को दूर करने के निर्देश दिए हैं। इन निर्देशों के कारण ही विधेयक में देरी हो रही है। ज्ञात हो कि सरकार पहले ही तय कर चुकी है कि कर्मियों को परिणामी वरीयता के आधार पर प्रोन्नति दी जाएगी। इसके लिए तैयारियां भी पूरी कर ली गई है। तिरसठ हजार पारा शिक्षकों के मानदेय में पाँच प्रतिशत की कटौती। केंद्र सरकार ने आगामी वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के लिए पारा शिक्षकों के मानदेय के मद में मिलने वाली राशि में पाँच प्रतिशत की कटौती की है। सोमवार को समग्र शिक्षा अभियान के प्रोग्राम अप्रूवल बोर्ड की वर्चुअल मोड में हुई बैठक में पारा शिक्षकों के मानदेय की राशि में कटौती की गई। चालू वित्तीय वर्ष में पारा शिक्षकों के मानदेय के लिए कुल आठ सौ अठहत्तर पॉइंट नौ एक करोड़ रुपए का बजट स्वीकृत हुआ था। आगामी वित्तीय वर्ष के लिए इसमें लगभग तैंतालीस पॉइंट नौ चार करोड़ की कटौती कर ली गई है। हालांकि इससे पारा शिक्षकों का मानदेय कम नहीं होगा, क्योंकि कटी हुई राशि का भुगतान राज्य सरकार के बजट से किया जाएगा।
सीएनटी एक्ट उल्लंघन को लेकर 23 को विधानसभा का घेराव। सीएनटी एक्ट का उल्लंघन कर आदिवासियों की जमीन लूट सहित सत्रह सूत्री मांगों को लेकर 23 मार्च को विधानसभा घेराव होगा। यह जानकारी सोमवार को नगरा टोली सरना भवन में प्रेस वार्ता में दी गई। आयोजन राजी पढ़ा Jharkhand आदिवासी महासभा, आदिवासी अधिकार मंच, केंद्रीय सरना समिति, राजी पढ़ा सरना प्रार्थना सभा, Jharkhand क्षेत्रीय पढ़ा समिति हटिया ने संयुक्त रूप से की है। बता दें, पूर्व विधायक देव कुमार धान ने बताया कि घेराव कार्यक्रम में Ranchi के अलावा लोहरदगा, गुमला, लातेहार व खूंटी जिले के लोग शामिल होंगे। Jharkhand में कोरोना के 15 नए केस मिले हैं, जबकि 45 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 218 है। भारत में 2046 नए केस मिले, जबकि छियालीस सौ तीन मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हज़ार निन्यानवे है। रघुवर दास यूपी के सह पर्यवेक्षक बने। भारतीय जनता पार्टी ने सरकार गठन के लिए उत्तर प्रदेश समेत चार राज्यों के लिए पर्यवेक्षक नियुक्त किए हैं। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ Jharkhand के पूर्व सीएम रघुवर दास को भी पर्यवेक्षक बनाया गया है। बता दें, पूर्व सीएम श्री दास को नई जवाबदेही मिलने पर पार्टी नेताओं ने खुशी जाहिर की है। सोमवार को बीजेपी ने Jharkhand के पूर्व सीएम रघुवर दास को उत्तर प्रदेश का पर्यवेक्षक नियुक्त किया। श्री दास केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ साथ उत्तर प्रदेश के लिए पर्यवेक्षक नियुक्त हुए हैं। Jharkhand में मैट्रिक इंटर परीक्षा 24 मार्च को 7 लाख होंगे शामिल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक के तहत मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा आगामी 24 मार्च 2022 से शुरू हो रही है। इस परीक्षा में करीब 7 लाख परीक्षार्थी शिरकत कर रहे हैं। इस परीक्षा को लेकर सभी तैयारियां करीब करीब पूरी हो गई है। वहीं इस बार दिव्यांग परीक्षार्थियों के लिए अलग से परीक्षा सेंटर की व्यवस्था की जा रही है। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 के सफल संचालन को लेकर सोमवार को Ranchi डीसी छवि रंजन की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में परीक्षा के सफल संचालन को लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी ने Jharkhand अधिविद्य परिषद Ranchi द्वारा जारी निर्देशों की जानकारी दी। इस पर डीसी ने आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए जैक द्वारा जारी निर्देशों का पालन करने की बात कही। Jharkhand में 2200 अल्पसंख्यक शिक्षकों के पद खाली। गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालयों में पिछले चार वर्षों से नियुक्ति प्रक्रिया बंद है। नियुक्ति नहीं होने के कारण पूरे राज्य में लगभग 2200 से अधिक अल्पसंख्यक शिक्षकों के पद रिक्त हैं। बता दें, गुमला जिला के अल्पसंख्यक प्राथमिक विद्यालयों में चार सौ पैंसठ पद रिक्त हैं। वहीं कुल स्वीकृत पद 808 के विरुद्ध 111 वैतनिक और 10 अनुमोदन के प्रत्याशा में कार्यरत हैं। शिक्षकों के पद रिक्त होने से बच्चों के पठन पाठन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है।
ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन का आखिरी मौका 15 मार्च तक। राजधानी Ranchi के वाहन चालकों के लिए परिवहन विभाग ने एक महत्वपूर्ण सूचना जारी की है। अगर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन कराना चाहते हैं तो आपके लिए 15 मार्च 2022 तक शानदार मौका है। इसके लिए आप घर बैठे ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें, Ranchi जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश ने बातचीत में कहा कि मैनुअल ड्राइविंग लाइसेंस को ऑनलाइन कराने के लिए यह बेहतर अवसर है। इसके बाद लोगों को मौका नहीं मिलने वाला है। लोगों की मांग को देखते हुए 15 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है। होली पर हुड़दंग मचाने वालों की खैर नहीं, लोहरदगा पुलिस। होली के त्यौहार पर शांतिपूर्ण व्यवस्था बनाए रखने को लेकर लोहरदगा सदर थाना प्रभारी सब पुलिस निरीक्षक मंटू कुमार के प्रतिवेदन के आधार पर अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार लाल ने लोहरदगा जिले के सदर थाना क्षेत्र के दोनों समुदाय के कुल पचपन लोगों को धारा 107, 116 के तीन के तहत नोटिस जारी किया है, जिसमें अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा कहा गया है कि पुलिस निरीक्षक सह सदर थाना प्रभारी द्वारा समर्पित प्रतिवेदन के अवलोकन से प्रतीत होता है कि उन्नीस मार्च 2022 को होली पर्व के दौरान द्वितीय पक्ष के लोग साउंड सिस्टम डीजे पर ऐसा अश्लील भड़काऊ सांप्रदायिक गाना भाषण की तैयारी कर रहे हैं, जिससे अशांति फैलने की संभावना है। साथ ही विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। Jharkhand हाई कोर्ट के भवन निर्माण के लिए एक सौ अड़तालीस पॉइंट छः दो करोड़ रुपए मंजूर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand हाई कोर्ट के धुरवा में निर्माणाधीन भवन के दूसरे चरण के निर्माण के लिए कुल प्रकलित राशि एक सौ अड़तालीस करोड़ बासठ लाख रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति दे दी है। कैबिनेट में स्वीकृति के बाद दूसरे चरण का काम जल्द पूरा होगा। ज्ञात हो कि पूर्व में दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए की राशि का कार्य पूरा हो चुका था। इसके बाद मुख्यमंत्री ने एक सौ छह करोड़ रुपए की राशि की स्वीकृति दी थी। अब उपरोक्त स्वीकृति एक सौ अड़तालीस करोड़ की राशि से बिल्डिंग मैनेजमेंट सिस्टम, IT एवं तकनीकी कार्य, सड़क निर्माण कार्य, लैंडस्केपिंग समेत अन्य कार्य पूरे किए जाएंगे। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के मुद्दे पर सरकार ने रखा पक्ष। Jharkhand विधानसभा में सोमवार को उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति का मुद्दा एक बार फिर छाया रहा। इस बार विधायक सरजू राय ने अपने सवाल में ये जानना चाहा कि क्या सरकार उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाना चाहती है या नहीं। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने अपने जवाब में न तो इसे स्वीकार किया और न ही अस्वीकार। सरकार ने कहा कि उन्नीस सौ बत्तीस के अलावा भी अलग जिलों में अंतिम सर्वे पर फिलहाल सरकार अध्ययन कर रही है। विद्यालय में बनेगा विद्यार्थियों का जाति प्रमाण पत्र। सरकारी विद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थियों का जाति प्रमाण पत्र विद्यालय में बनने को लेकर सोमवार को हुसैनाबाद प्रखंड कार्यालय के सभागार में एक बैठक आयोजित की गई। इसकी अध्यक्षता प्रखंड विकास पदाधिकारी रतन कुमार ने किया। इस दौरान पंचायत प्रतिनिधि व कर्मी मौजूद थे। इस दौरान बीडीओ रतन कुमार ने कहा कि सरकारी विद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थियों का जाति प्रमाण पत्र अब स्कूल में बनाई जाएगी।
राज्य उपभोक्ता आयोग में 21 माह से सुनवाई बंद। उत्पाद व सेवाओं के नाम पर होने वाली धोखाधड़ी व शोषण को रोकने के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू है, बावजूद उपभोक्ता ठगे जाते हैं। ग्राहकों के हितों की रक्षा के लिए Jharkhand में राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग व जिला स्तर पर जिला उपभोक्ता फोरम बना हुआ है, लेकिन समय पर सुनवाई नहीं हो रही है। बता दें, राज्य उपभोक्ता आयोग में इक्कीस माह से सुनवाई बंद है। अध्यक्ष व सदस्य के पद खाली रहने से हजारों ग्राहकों को न्याय नहीं मिल रहा है। हालांकि Ranchi जिला उपभोक्ता फोरम में तैंतालीस माह बाद सुनवाई शुरू हुई है। एक अप्रैल से आवेदन में बदलाव नहीं कर पाएंगे builder. Jharkhand real estate regulatory authority एक अप्रैल से एडिट एप्लीकेशन की सुविधा बंद कर देगा। इसके साथ ही इकतीस मार्च के बाद झारेरा निबंधन संबंधित आवेदन करने वाले बिल्डर आवेदन में बदलाव नहीं कर पाएंगे। वहीं आवेदन में कमी मिलने पर झारेरा उसे खारिज कर देगा, जिसके बाद फिर से आवेदन करना होगा। झारेरा के मुताबिक अभी बिल्डर आवेदन देने के बाद दो तीन बार उसमें बदलाव करते हैं, जिससे काफ़ी परेशानी होती है। सरायकेला में जंगली हाथी का उत्पात, तीन घर किए ध्वस्त। सरायकेला के चंडीला प्रखंड स्थित कांडरबेड़ा एवं रामगढ़ में एक जंगली हाथी ने रविवार को तड़के सुबह तीन बजे तीन घरों को ध्वस्त कर दिया तथा घर में रखे धान को चटक कर गया। इसके अलावा गजराज ने घर में पंखे, फर्नीचर को नुकसान पहुंचाया है। गजराज ने खेत में लगे आलू समेत अन्य फसलों को भी क्षतिग्रस्त कर दिया है। गढ़वा में टेंडर डालने के दौरान हंगामा। चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था वाले गढ़वा समाहरणालय में सोमवार को ग्रामीण कार्य विभाग कार्य प्रमंडल गढ़वा के ड्रॉप बॉक्स से टेंडर पेपर लूटने का मामला सामने आया है, जबकि कई लोगों को टेंडर पेपर डालने से रोकने का भी आरोप लगाया गया। इस मामले को लेकर ठेकेदारों ने ग्रामीण कार्य विभाग के बाहर जमकर हंगामा किया। नौबत दो पक्षों के बीच मारपीट तक पहुंच चुकी, लेकिन इसी बीच गढ़वा एसपी को इसकी सूचना मिली। जानकारी मिलते ही एसपी के निर्देश पर गढ़वा थाना प्रभारी मौका पर पहुंचे और ड्रॉप बॉक्स को अपनी सुरक्षा में लेते हुए कार्यालय के अंदर रखवाया। सिविल सर्जन कार्यालय का कर्मियों ने किया घेराव। छह माह से वेतन भुगतान नहीं होने से नाराज कर्मियों ने सोमवार को सिविल सर्जन कार्यालय का घेराव किया। सिविल सर्जन के दरवाजे के सामने घंटों धरने पर बैठे रहे। पुलिस द्वारा समझाने पर चार घंटे बाद सभी वेतन भुगतान के आश्वासन के बाद वापस लौटे। धरने पर बैठे कर्मियों ने बताया कि करीब 40 कर्मी ऐसे हैं जिन्हें छह माह से वेतन नहीं मिला है, जबकि बाकी 204 लोगों का वेतन तीन माह से बकाया है। प्रतिदिन चार सौ रुपये के भुगतान पर काम पर रखा गया था। काम करने वाले सभी युवा अपना घर छोड़ किराए में रह रहे हैं।
तीन लाख किसानों को केसीसी का लाभ नहीं मिला। राज्य सरकार ऋण के बोझ से दबे किसानों का ऋण माफ कर रही है। इसके लिए अब तक नौ लाख से अधिक किसानों को चिन्हित किया गया है। कारण यह है कि सरकार ने ऋण माफी स्कीम का लाभ उन किसानों को ही देने का प्रावधान किया है जिनका खाता स्टैंडर्ड है। एनपीए होने के कारण तीन लाख किसानों का खाता स्टैंडर्ड नहीं है। दूसरी ओर नौ लाख में से अब तक सरकार ने करीब तीन पॉइंट सात पाँच लाख किसानों का करीब पंद्रह सौ करोड़ ऋण माफ कर दिए हैं। अगले वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तीस में भी ऋण माफी के लिए नौ सौ पंद्रह पॉइंट आठ छः करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। गिरिडीह में एक बार फिर एक कारखाने में दर्दनाक हादसा पेश आया है। शहर के औद्योगिक क्षेत्र मोहनपुर स्थित सर्वमंगला कुट फैक्ट्री में दीवार गिर जाने से तीन मजदूरों की मौत दबकर हो गई है, जबकि इस हादसे में एक महिला मजदूर गंभीर रूप से घायल हुई है। घायल महिला मजदूर को बेहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया गया है, जहां उसकी स्थिति चिंताजनक बनी हुई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.